Hello friends, welcome to our channel let's discuss. Friends, आज हम क्लास टेंथ का मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का वर्कशीट नंबर सत्ताईस करने जा रहे हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, नेम ऑफ the student, अपना नाम भरिए, name of the class teacher, अपने क्लास टीचर का नाम भरिए। और दोस्तों आज का वर्कशीट से आपको एटलीस्ट चार नंबर मिलेगा, फोर मार्क्स आपके सिक्योर हो जाएंगे। तो इसको आपको बेहतर तरीके से समझना है। और है क्या topic, coordinate geometry section formula. ठीक है दोस्तों, तो आइए इसे एक एक करके समझते हैं। इसका सॉल्यूशन मैंने बेहतर तरीके से कर रखा है, तो ये जो दिया हुआ है इसे आप पढ़ लीजिए। और ये फार्मूला ये बेसिकली यही है, ये जो फार्मूला है देखिए, x और y निकालना है तो m one into x two plus m two into x one upon में m one plus m two. और अगर ये y coordinate का, ये y coordinate का, ये ये x coordinate का, ये y coordinate का, ठीक है, तो ये y coordinate का है तो देखिए m one into y two plus m two into y one upon में m one plus m two. तो आइए इसके सॉल्यूशन पे डायरेक्ट चलते, क्वेश्चंस को पहले देख लेते। देखिए आपको करना क्या है दोस्तों, ये जो है ना, ये इसको आपको बेहतर तरीके से बनाना है, ठीक है, और उसको मैंने बेहतर तरीके से समझाया है। और ये दो क्वेश्चन है, क्वेश्चन मैंने आज आंसर में लिखे नहीं है, सिर्फ आंसर लिखे हैं। तो आइए उसको देखते हैं, फिर क्वेश्चन को देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो है ना दोस्तों, ये मैंने भी बनाया है, ये आपका tenth mathematics worksheet twenty seven, मतलब आज जो है ना, आज कितना तारीख है दोस्तों, आज पाँच चार तारीख है, चार नौ दो हज़ार बीस के लिए शायद। तो आज का ये है आपका। तो देखिए यहाँ आपका ये दे रखा है, ठीक है, इसको आप फाइंड आउट करना है। तो हमने इसका फा, इसको फाइंड आउट करके हमने इतना लिखा है, जो आपको डायरेक्ट यहाँ ऐसे भरना है, ठीक है। इसका सॉल्यूशन करके फिलअप करेंगे तो और बेहतर होगा। और इसका सॉल्यूशन देखते हैं पहले अब, ताकि सॉल्यूशन से हमको बेहतर समझ में आए। ये देखिए दोस्तों, एक्स कोऑर्डिनेट, एक्स कोऑर्डिनेट है ना, तो ये माइनस थ्री और फोर और एक्स वाई और माइनस फाइव और सिक्स है, तो x equal to minus three हो गया। ये देखिए इसको एक्स वन मान लेते हैं ये, और इसको एक्स वन, ये देखिए दोस्तों x one equal to minus three और x two equal to minus five, ये एक्स टू हो गया, ये एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया, ये वाई टू हो गया, ठीक है दोस्तों। अब देखिए इसका जो फॉर्मूला है, ठीक है, x one y one x two y two, यहाँ वाई टू लिखना मैं भूल गया, सॉरी दोस्तों, इसके लिए क्षमा कर दीजिएगा। और तो इसका फॉर्मूला होता है x का निकालने के लिए, ये फॉर्मूला आप नोट डाउन करेंगे, x one plus x two upon में टू, ये हमने इसमें लगाया है और वैल्यू पुट करके हमने बनाया है। दूसरा है, आप y का निकालना चाहते हैं, ये y का, आप y का निकालेंगे y one plus y two upon में टू, तो ये आपका वाई वन का वैल्यू है फोर और ये वाई टू का वैल्यू है और अपॉन में टू, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको करने के बाद हमने क्या किया, x का वैल्यू माइनस फोर आया और y का वैल्यू फाइव आया। तो इस प्रकार से पहला फर्स्ट जो है ना दोस्तों हमारा इस तरह से कंप्लीट हुआ। अब देखिए ये सेकेंड है, सेकेंड में भी इसमें भी आपको क्या करना है, x one y one x two y two हो गया। अब वैल्यू हमने बता दिया, अभी जो फार्मूला हमने बताया है इसका फार्मूला, इसको उसी फार्मूले पे क्या फार्मूला बताया, x one plus x two upon में टू, और फिर इसको इसको आप ये y वाले लगाएंगे तो y one plus y two upon में टू, तो ये इस पे लगाएंगे तो इसका वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा वैल्यू कितना आया, जीरो और सिक्स आया। उसके बाद हमको थर्ड में देखते हैं दोस्तों, एक्स वन और वाई वन और ये एक्स टू और ये वाई टू हो गया, क्या x one y one x two और वाई टू। और कोऑर्डिनेट निकालने के लिए हम तीन बिंदु का प्रयोग करते हैं, ये फर्स्ट सेकंड ए ई से एफ तक निकालने के लिए, तो ई से एफ तक निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ रहा है दोस्तों, ई से एफ तक निकालने के लिए हमें देखिए तो इसका वैल्यू पुट करने के बाद हमारा वैल्यू इतना आया, ठीक है। अब हम फोर्थ में चलते, फिर से हमने क्या किया, आर और एस निकालने फाइंड आउट करना है, तो इसको हमने यहाँ एक्स और वाई हमें मिड पॉइंट फाइंड आउट करना है, ठीक है, सेक्शन फार्मूला जिसे कहते हैं, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू वैसे, वाई का वैल्यू वैसे, तो एक्स, तो ये आ गया क्या, थ्री और टू आ गया। आशा करता हूँ आपको समझ में आ, आ रहा होगा। और अगर कोई भी डाउट हो दोस्तों कमेंट बॉक्स में हमें बता दिया कीजिए, ठीक है, मैं उस डाउट को क्लियर कर दूंगा। और लाइव क्लास आपको देने जा रहा हूँ और आप लोग एकदम एक्टिवली होकर के जो है ना मेरे वीडियो को देखिए तो, और मैं आपको लाइव क्लास बेहतर तरीके से, अच्छे अच्छे फैकल्टी है हमारे पास, फ्री में दूंगा दोस्तों, तो आप उसके लिए रेडी रहिए, मैं जल्द ही लाने वाला हूँ लाइव क्लास। तो देखिए ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, एक बार क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पहले देख लेते हैं, यहाँ क्या है दोस्तों। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, find the coordinate of the point to which the divide the joint of the one minus one seven and four minus three in the ratio of two ratio three. ये एम वन है और ये एम टू है दोस्तों, ये वैल्यू, ठीक है, और ये एक्स वन और ये ये देखिए एक्स वन और ये वाई वन और ये एक्स टू ये वाई टू, ठीक है। तो आइए इसके सॉल्यूशन पे डायरेक्ट चलते हैं। फिर देखिए हमने क्या किया, तीन पॉइंट मान लिया पहले पहले की तरह ही, ये ए से बी तक है और ये कितने में रेशियो में डिवाइड कर हो रहा है हमारा, टू टू रेशियो थ्री में हो रहा है ना। तो ये ए और बी से, और ये एक्स और वाई कर लिया, एक्स का वन का वाई वन और एक्स टू और वाई टू। तो ए का वैल्यू देखिए हमने ए ये है एक्स वन वाई वन और ये बी का वैल्यू क्या है एक्स टू वाई टू। ये हमने हिंदी मीडियम वाले के लिए लिख दिया था दोस्तों, इसे काट दीजिए। तो ये एक्स वन वाई वन और ये एक्स टू वाई टू, तो एक ये दोनों वैल्यू हमने पुट कर दिया। अब आपको फार्मूला सेक्शन फार्मूला यूज़ करना है। सेक्शन फार्मूला होता क्या, देखिए जिसको देखिए आप देख सकते हैं यहाँ सेक्शन फार्मूला मैंने लिख दिया। तो x का निकालना है तो M one X two plus M two X one और अपन में M one plus M two, और फिर आपको जो है ना y का निकालना है तो y का भी आप ऐसे ही ईजिली निकाल लेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो y का आसानी से कैसे निकालते हैं, देखिए ये y का M one Y two plus M two Y one upon में M one plus M two होता है। तो अब देखिए इसका जो है ना एम वन और एम टू का वैल्यू आपको कितना पुट करना है पता है दोस्तों, एम वन आपका कितना डायरेक्ट आपका जो है ना दोस्तों एम वन टू है, ठीक है, टू रेशियो थ्री में ये डिवाइड कर रहा है, तो ये एम वन है और ये एम टू है। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए इसी फार्मूले पे हमने अपना वैल्यू पुट कर दिया। अब वैल्यू पुट करने के बाद हमारे इस तरह से x का वन आया, ठीक है, और फिर इसका y का पुट किया हमने इस फार्मूले पे, तो हमारा x y का थ्री आया, तो ये कितना हो गया वन और थ्री है, ठीक है दोस्तों। तो ये कोऑर्डिनेट which divide ए और बी। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। थर्ड देखने के लिए क्वेश्चन पहले देखना पड़ेगा दोस्तों। देखिए यहाँ क्वेश्चन है, सॉरी क्वेश्चन सेकंड देखते हैं दोस्तों, sorry sorry sir. Find the ratio in which the line segment joining the point of minus three ten and the six और माइनस एट is divided minus one और सिक्स में। तो देखिए आपको यहाँ दिखा रहा हूँ मैं, बेहतर तरीके से आपको दिखा रहा हूँ, बहुत ही अच्छे से सॉल्यूशन मैंने किया है और आप एक एक करके समझिए दोस्तों। कोई भी डाउट हो हमेशा आपकी तरफ फ्री हो, एकदम अच्छे से आप कमेंट करते हैं, करते रहिए। तो देखिए फिर इसको तीन पॉइंट मान डिवाइड कर लिया, ठीक है, और ये एम वन एम टू में जो है ना दोस्तों ये डिवाइड हो गया, और ये ए का वैल्यू बी का वैल्यू, ये एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू और ये एक्स और वाई का वैल्यू दिया हुआ है, इससे पहले दिया हुआ नहीं था, इससे पहले हमारा रेशियो था, ठीक है दोस्तों। तो एम तो इसको उसी फॉर्मूले पे बैठाएंगे। ये देखिए ये एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए इस फॉर्मूले पे बैठाएंगे, M one X two plus M two X two X one upon में M one plus M two, इस पर बैठाएंगे और फिर इसका जो है ना वैल्यू पुट करेंगे। और ये एक्स का वैल्यू दे रखा है माइनस वन, तो एक्स की जगह पे माइनस वन रखेंगे और फिर इसी तरह इस वैल्यू को हम पुट करते चले जाएंगे, ठीक है दोस्तों। एम वन और एम टू तो दे नहीं रखा, तो एम वन और एम टू ही एम रखेंगे, और एक्स और वाई का दे रखा तो एक्स वाई का ही हम क्या करेंगे लिखेंगे। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसको जो है ना जैसे आप देखिए ये इसको सेम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो एज it is ये यही रह जाएगा, माइनस का साइन हो जाएगा सिर्फ, और इसको आप अगर करेंगे कुछ नहीं तो इसके नीचे हम वन मानते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ दोस्तों। देखिए यहाँ यहाँ वन आप मानते हैं तो इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही है six m six m minus three m, ठीक है, टू। तो ये इसको इस तरह से आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों, टू is to seven आ जाएगा एम वन एम टू का। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका ये क्लास टेंथ का जो है ना मैथ का जो है ना प्रोसेस जो चल रहा है, ये आपका क्वेश्चन सेकेंड है worksheet twenty seven का। तो ये देखिए सिक्स, अब हम एक्स निकालिए तो अब हम क्या निकालना है, वाई निकालना है। तो वाई का सेम उसी तरह फार्मूले पे बैठाएंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इसी को उस तरी उसी तरह से करेंगे। और फिर हम यहाँ देखिए यहाँ कितना है, टू अपन में सेवन है। तो दोस्तों अगर कोई भी डाउट हो इसके रिगार्डिंग, ठीक है, तो आप मुझे बेहिचक कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you दोस्तों for watching this video, thanks a lot, thanks.